हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे अंबेडकर जी के बारे में। हम जानते हैं अंबेडकर जी हमारे संविधान के निर्माता थे और हमारे देश के कानून पहले कानून मंत्री रहे। इनका जन्म हुआ था 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में और ये हमारे पहले कानून मंत्री थे और संविधान के निर्माता थे और इकोनॉमिस्ट थे, प्रोफेसर थे, लॉयर थे और पॉलिटिशियन भी थे। और इन्होंने भारत रत्न अवार्ड किया गया था 1990 में मरणोपरांत, क्योंकि इनकी मृत्यु हो गई थी 6 दिसंबर 1956 में और उन्हें भारत रत्न मिला था 1990 में। और इन्होंने दलितों के लिए, जिनके साथ उस समय बहुत भेदभाव होता था, बहुत ज़्यादा कैंपेन चलाए हैं उनके लिए और इसलिए ये हमेशा याद भी रखे जाएंगे। तो शुरुआत करते हैं इनकी अर्ली लाइफ से। इनका जन्म हुआ था महू, मध्य प्रदेश में। ये मराठी बैकग्राउंड से थे और ये महार कास्ट से बिलोंग करते थे और इन्हें बचपन से ही बहुत ज़्यादा भेदभाव सहना पड़ा। इनकी अर्ली एजुकेशन हुई एल्फिंस्टन हाई स्कूल से और उसके बाद इनकी ग्रेजुएशन हुई एल्फिंस्टन कॉलेज बॉम्बे से। इन्हें बड़ौदा स्टेट स्कॉलरशिप मिली और ये कोलंबिया यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएट करने चले गए और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से भी इन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट किए, यानी दो बार इन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट किए। और इनके वर्क क्या क्या है, एंशिएंट इंडिया कॉमर्स और सबसे important the problem of rupee, its origin and its solution. जो इस ये इनकी थीसिस थी द प्रॉब्लम ऑफ रूपी, इसी पर हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश के अनुसार रिजर्व बैंक बना था। इसी पर डिस्कस हुआ था रिजर्व बैंक और द प्रॉब्लम ऑफ रूपी पर, और हिल्टन यंग की सिफारिश से रिजर्व बैंक का निर्माण हुआ था। और इन्होंने लिखी थी book who were the Shudras, उसमें इन्होंने आर्य जो थे उनके आक्रमण की थ्योरी को नकार दिया था। इन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी भी लिखी है वेटिंग फॉर ए वीज़ा। इन्होंने मूकनायक पब्लिश किया था एक अखबार, और बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की और उन्होंने महाद में एक सत्याग्रह चलाया था। वहाँ पे क्या था, जो तालाब था वहाँ पे जो दलित थे उन्हें पानी पीने की मनाही थी, तो इन्होंने सत्याग्रह चलाया। और इन्होंने मनुस्मृति की भी आलोचना की क्योंकि ये वर्ण व्यवस्था के खिलाफ थे। और कालाराम टेम्पल मूवमेंट जो नासिक में इन्होंने चलाई थी, वहाँ पे मंदिरों में दलितों को प्रवेश देने से रोक दिया था, तो कालाराम टेम्पल मूवमेंट चलाई थी। पूना पैक्ट हुआ था महात्मा गांधी के और अंबेडकर जी के बीच में 25 सितंबर 1932 को। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें क्या था कि अंग्रेजों ने दलितों को हिंदुओं से अलग करने के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट यानी अलग से निर्वाचन की व्यवस्था कर दी थी। तो गांधी जी भूख हड़ताल पर बैठ गए थे और आमरण अनशन की तैयारी कर ली थी। तो उसी से फिर उसी से जो अंबेडकर जी थे और गांधी जी थे, इनके बीच में एक समझौता हुआ था। तो उसमें क्या था कि इन्होंने जो सेपरेट इलेक्टोरेट थे दलितों के, वो तो मना हो गए थे अलग से निर्वाचन प्रणाली, लेकिन दलितों के लिए केंद्रीय विधानसभा में सीटों की संख्या ज़्यादा हो गई थी। जो आरक्षित सीटों की संख्या थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, लगभग दुगने से भी ज़्यादा हो गई थी। और इन्होंने प्रिंसिपल अपॉइंट किया था गवर्नमेंट लॉ कॉलेज बॉम्बे का। 1936 में इन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की। इन्होंने एक बुक भी लिखी है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, और शेड्यूल कास्ट फेडरेशन की स्थापना भी की है। और जो ये चुने गए थे ये महाराष्ट्र के थे, लेकिन जो ये संविधान सभा में चुने गए थे वो बंगाल से चुने गए थे। और ये चेयरमैन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के, जो संविधान की प्रारूप समिति थी जिसने संविधान बनाया था एक्चुअली में, तो उसके अध्यक्ष थे। अंबेडकर जी के बारे में कुछ फैक्ट हैं कि उन्होंने धारा 370 जो कश्मीर में लगी है उसकी आलोचना की थी, यानी ये उसके फेवर में नहीं थे, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड के फेवर में थे उस समय भी, जिसके बारे में ये आज तक लागू नहीं हो पाए, लेकिन ये यूनिफॉर्म सिविल कोड के फेवर में थे। और इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में Hindu code bill, Hindu code bill जब इनका इनका बनाया कोड बिल पास नहीं हुआ था तो इन्होंने पार्लियामेंट से रिजाइन कर दिया था। और उन्नीस सौ इक्यावन में इन्होंने ही फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना की थी। और इनकी books administration and finance of East India Company, the evolution of provincial finance in British India, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। और the problem of rupee, its origin and its solution. और यही कि आरबीआई जो बेस हुआ था वो हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पे बेस हुआ था और अंबेडकर जी की थीसिस पे, द प्रॉब्लम ऑफ रूपी पे। अपने अंतिम दिनों में इन्होंने पचास पाँच लाख फॉलोअर्स के साथ बुद्धिज्म ग्रहण कर लिया था नागपुर में। इसलिए महाराष्ट्र में आज भी बौद्ध बौद्ध धर्म के लोगों की संख्या सबसे अधिक है। बौद्ध the Buddha and his Dharma इन्होंने लिखी है। अंबेडकर जी ही ऐसे व्यक्ति, अंबेडकर जी ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस यानी तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तीनों में। और इनकी बुक्स बहुत सारी बुक लिखी हैं, the Untouchables, the rise and fall of Hindu women, emancipation of untouchables, Pakistan and partition of India, thoughts on linguist states. और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी को इन्होंने संविधान की आत्मा भी कहा है।
संवैधानिक उपचारों का अधिकार को हिंदी में कह देंगे संवैधानिक उपचारों का अधिकार, और इंग्लिश में right to constitution as remedy को इन्होंने संविधान की आत्मा कहा है, आर्टिकल 32। Thank you. हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, स्टडी G.K. Thank you.